Hello everyone, welcome in the new video. So आज हम लोग Bsc का ही एक नेक्स्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि हमारा लीकेज करंट के बारे में। ठीक है, तो अब हम आज हम लोगों का पूरा जो टॉपिक है वो है measurement of high resistance by leakage of condenser method. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अगर आप लोग, मैं फिर से हर वीडियो में कहना पड़ता है, आपको पता है मैं क्या कहने वाला हूँ कि यार चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर दो, और हाँ अगर चैनल पर नहीं भी नए हो और चैनल को नहीं Subscribe किया तो किस बात का वेट कर रहे हो, Subscribe कर दीजिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग बस Subscribe वाला काम कर दीजिए। ठीक है, तो मैं और खूब सारे Bsc के इंपॉर्टेंट videos लाऊंगा, ट्वेल्थ के इंपॉर्टेंट videos लाऊंगा, जो आ, मतलब जो भी आपके पेपर में एग्ज़ाम एग्ज़ाम्स में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो ठीक है, तो यहाँ पर charging and discharging of capacitor का बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है। ठीक है, और ग्रोथ ऑफ करंट अगर आपको पढ़ना है एलआर सर्किट में तो मैंने उसका वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, और वो पिछला वीडियो ही growth of current of LR circuit ही है, तो आप लोग उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। उस वीडियो की लिंक आपको नीचे मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, और कमेंट ज़रूर करिएगा इस वीडियो को पूरा देखने के बाद, और पूरा इस वीडियो को ज़रूर देखना, ये बस आपको काम करने हैं दो। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो आज हमारा टक इसकी मैं बात करूँ तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, किसी भी कंडेंसर को जब डिस्चार्ज करते हैं high resistance से, वो स्लो होता है क्योंकि टाइम कांस्टेंट ज़्यादा होता है। मतलब कि किसी भी कैपेसिटेंस को या कंडेंसर को हम लोग किसी भी high resistance से चार्ज डिस्चार्ज करते हैं तो वो बहुत ही प्रोसेस स्लो होता है। अब हम लोग इसी फैक्ट का यूज करके, क्या फैक्ट है हमारा, फैक्ट समझ लीजिए, the discharge of condenser through the high resistance is very slow because time constant is large. Time constant आपको पता है tau equal to C R, ये हमारा टाउ जो होता है वो टाइम कांस्टेंट होता है। तो किसी भी high resistance का जो है कि डिस्चार्जिंग ऑफ कंडेंसर किसी भी high resistance के थ्रू बहुत ही स्लो होती है क्योंकि हमारा टाइम कांस्टेंट वैल्यू बहुत ही ज़्यादा होती है। क्लियर हो गया। तो इसी फैक्ट का यूज करके हम लोग ये जो रेजिस्टेंस है इसमें लगा उसको आज कैलकुलेट करेंगे, इसकी वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे कि ये भाई रेजिस्टेंस है कितना। बहुत ही इंटरेस्टिंग मेथड है ये leakage method. तो स्टार्ट करते हैं हम leakage method के बारे में। तो आप लोगों को ऑलरेडी पता है growth and decay of current से आपको, आप यहाँ पर डिस्चार्जिंग ऑफ कैपेसिटर का यूज होगा। ठीक है, तो डिस्चार्जिंग ऑफ कैपेसिटर में आप लोगों ने चार्ज की इक्वेशन आई थी आपको Q equal to Q naught E की power minus T by R C, और आर सी हमारा है टाइम कांस्टेंट। ये कब करंट थी, ये कब चार्ज था, सॉरी ये चार्ज जब हमारा चार्ज हमारा इनिशियल चार्ज हमारा क्यू नॉट था, इनिशियल चार्ज क्यू नॉट था और टाइम हमारा टी था। किसी भी टाइम टी पर चार्ज हमारा क्यू नॉट था, ठीक, इनिशियल चार्ज, क्योंकि चार्जिंग तभी होगी जब हमारा कैपेसिटेंस पूरा चार्ज्ड होगा, तभी तो डिस्चार्जिंग होगी। तो ये हमारी इसी हम चीज़ का यूज़ करके यहाँ से रेजिस्टेंस की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर क्यू को और क्यू नॉट को इधर ले आएंगे और ई की power minus T by R C, log इधर हो जाएगा log Q by Q naught, तो log Q minus log Q naught कर सकते हैं और minus T by R C, यहाँ से आर की वैल्यू हो जाएगी minus T upon C log Q upon Q naught. ये हमारा रेजिस्टेंस आया। तो इसमें आपको सभी वैल्यूज़ पता है, टाइम टी की पता है, सी आपको पता है कैपेसिटेंस, बट ये क्यू बाई क्यू नॉट हमें, सॉरी यहाँ पर क्यू नॉट बाई क्यू आएगा, क्यू नॉट बाई क्यू आएगा, क्यू नॉट बाई क्यू क्यों आएगा, क्यों आएगा Q naught by Q, Q by Q naught क्यों नहीं आएगा, क्यू बाई क्यू नॉट ही आएगा, बट यहाँ पे हमने माइनस साइन के लिए इसको रेसिप्रोकल करके इसको प्लस कर लिया, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग कैलकुलेट क्या करेंगे, क्यू नॉट बाई क्यू, क्योंकि हमें यहाँ पर सब कुछ पता है जिसकी मदद से हम लोग ये रेजिस्टेंस को कैलकुलेट कर सकते हैं, बट हमें यहाँ पर क्यू नॉट बाई क्यू नहीं पता है, ठीक है, क्यू नॉट बाई क्यू का रेशियो नहीं पता है, बस वो पता चल जाए तो हम लोग इसी, इसी के लिए हमें leakage method का यूज़ करते हैं। यहीं पर स्टार्ट होता है हमारा leakage method. और leakage method स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ कि आपको कुछ मैं वेरिएबल्स बताऊंगा, इनके बारे में आप जान लीजिए। के जो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे वो होता है बैलिस्टिक कांस्टेंट। बैलिस्टिक कांस्टेंट अभी सब बता रहे हैं बैलिस्टिक कांस्टेंट क्या होता है। लैम्डा क्या हो गया, लॉगरिथमिक डिस्क्रिमेंट, लॉगरिथमिक डिस्क्रिमेंट हमारा हो जाता है यहाँ पर लैम्डा। क्यू नॉट क्या हो गया, मैक्सिमम चार्ज, ये तो आपको पता है, इसकी कोई लिखने की जरूरत नहीं है। अभी यहाँ पर एक एक्स, एक आएगा थीटा नॉट, ये क्या हो गया, deflection in ballistic galvanometer, deflection in ballistic galvanometer. अभी सब बता रहे हैं बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर क्या होता है और क्या इसका यूज है, तो इतना समझ में आ गया होगा मुझे पता है। तो अब यहाँ पर क्या होता है, स्टार्ट होता है यहीं से मेथड आपका। तो मैं बहुत थ्योरी नहीं लिखवाऊँगा, ठीक है, ठीक, थ्योरी नहीं लिखवाऊँगा, बस आपको समझाता चल रहा हूँ, वो चीज़ें आप समझ जाना। देखो अब फिगर पे ध्यान दीजिए, ठीक है, तो देखिए ये जो हमारा डायग्राम है इसको ध्यान से देखना। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ये जो की, ये की है इसके बारे में बता दें, कैपेसिटेंस सी है या रेजिस्टेंस आर है, ये वोल्टेज वी है, ये बी और ए दो पॉइंट हैं, दो पॉइंट हैं, की के एक की हमारी के है और दूसरी की के वन है, और ये बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर बी जी है। ठीक, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस के वन को ओपन ही रखेंगे। सबसे, सबसे पहला हमारा क्या है, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि जो के वन है इसको हम लोग ओपन रखेंगे, इसको क्लोज नहीं करेंगे, और की जो के है ये वाली, इसको हम लोग ए पॉइंट से अटैच कर दें, यानी कि ऐसे। ठीक, अब यहाँ पर क्या होगा, आप लोग देख सकते हैं कैपेसिटेंस सी डायरेक्ट बैटरी से कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, ये हमारी बैटरी को फुली चार्ज कर देगा, ये हमारा बहुत, हमें बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर चार्ज कर देगा। ठीक है, ये कंडेंसर हमारा वी नॉट पोटेंशियल तक चार्ज होएगा। वी नॉट मतलब मैक्सिमम पोटेंशियल तक चार्ज होएगा, मतलब पूरा मैक्सिमम चार्ज होएगा। फिर क्या कर देंगे, तुरंत इस की के को इस बी पॉइंट से अटैच कर देंगे। हम इस की के को बी पॉइंट पर अटैच कर देंगे। इससे हमारा जो बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर, ये जो हमारा पूरा कैपेसिटेंस वी नॉट पोटेंशियल कितना जो चार्ज हो गया है मैक्सिमम, ये हमारा जो कंडेंसर है ये बी पॉइंट कनेक्ट होने पर देख लीजिए आप लोग क्या होगा, कैपेसिटेंस डायरेक्टली बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर के कनेक्ट हो जाएगा। और बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर का क्या काम होता है, ये हमारा डिफ्लेक्शन बताता है कितना होगा। तो ये बढ़िया हमें, हमें यहाँ पर थीटा नॉट डिफ्लेक्शन मिलेगा बैलिस्टिक, यानी कि हमें बहुत मैक्सिमम डिफ्लेक्शन मिलेगा।
We get deflection. हम लोग यहाँ पर बैलिस्टिक।
गैल्वेनोमीटर में थीटा नॉट डिफ्लेक्शन पाएंगे। ठीक है, तो अब चार्ज हमने कितना मिला हमें, Q naught equal to C V naught. Q naught V naught क्यों लिखा, क्योंकि हमें कंडेंसर हमारा मैक्सिमम चार्ज हो गया था बैटरी वी नॉट से, और इसी वजह से इस पर चार्ज कितना हो गया सी क्यू नॉट। ठीक है, तो, तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, के theta naught one plus lambda by two, ये हमारा कंडेंसर पूरा चार्ज हो जाएगा। ये हमने पहले स्टेप में किया। क्या किया हमने, इस की को यहाँ पे अटैच किया, कंडेंसर चार्ज हुआ, फिर इस की को रिमूव करके बी पॉइंट पर अटैच किया, कंडेंसर अपना फुली डिस्चार्ज हो गया, इस वजह से यहाँ पर क्यू नॉट ये मिला। थर्ड हमारा स्टेप क्या है, थर्ड हमारा स्टेप ये है कि अब इस की के को हम लोग ए पॉइंट से फिर से अटैच कर देंगे।
कर देंगे, की के को एक पॉइंट से अटैच कर देंगे, फिर इस के वन को इस बार क्लोज कर देंगे। ए पॉइंट अटैच करने के बाद इसको ए पॉइंट से रिमूव कर दे के ऐसे रखेंगे और फिर के वन को क्लोज़ कर देंगे। के वन को क्लोज़ करने से सारा का सारा चार्ज कैपेसिटेंस का रेजिस्टेंस के थ्रू लीक कर जाएगा। फिर उसके बाद क्या करेंगे, इसको हम लोग बी पॉइंट पर अटैच कर देंगे, ये वाला की को ओपन करके बी पॉइंट पर अटैच कर देंगे। तो इस बार भी हमें यहाँ पर डिफ्लेक्शन मिलेगा, पर इस बार मैक्सिमम डिफ्लेक्शन नहीं मिलेगा। क्यों क्यों नहीं मैक्सिमम डिफ्लेक्शन मिलेगा? क्योंकि पिछली बार हम लोगों ने क्या किया था कि चार्ज किया था, फटाक से हम लोगों ने बी पॉइंट पर अटैच कर दिया, जिससे हमें मैक्सिमम डिफ्लेक्शन थीटा नॉट मिला। बट इस बार मैक्सिमम डिफ्लेक्शन थीटा नॉट नहीं मिलेगा, इस बार थीटा ही डिफ्लेक्शन मिलेगा। क्यों थीटा डिफ्लेक्शन मिलेगा? क्योंकि आप लोगों के ये तो कॉमन सेंस वाली बात है यार, इस बार रेजिस्टेंस के थ्रू हमारा चार्ज लीक कर चुका है थोड़ा सा, तो बचा कुछ चार्ज जो बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर मेज़र करेगा वो मिलेगा थीटा। थीटा क्या है? डिफ्लेक्शन इन गैल्वेनोमीटर, ठीक है। तो इस बार चार्ज की इक्वेशन क्या आ जाएगा, Q equal to K theta, K Q equal to K Q, sorry यहाँ पर के थीटा हो नॉट हो जाएगा, थीटा नॉट होगा क्योंकि डिफ्लेक्शन के थीटा हो जाएगा यहाँ पर one plus lambda by T two. अब आप इन दोनों को डिवाइड कर देंगे तो आपको यहाँ से मिलेगा Q naught by Q equal to, मैंने क्या बताया कि यहाँ पर ये मिला V naught by V, V naught by V क्यों मिला? क्योंकि जब हम लोगों ने वी नॉट पोटेंशियल इसमें अप्लाई किया था, मैक्सिमम पोटेंशियल, उस, उसी वजह से हमें मैक्सिमम चार्ज मिला, उसी की वजह से हमें मैक्सिमम डिफ्लेक्शन मिला गैल्वेनोमीटर में, बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर में। और जब हमने वी पोटेंशियल अप्लाई किया तो हमें यहाँ पर डिफ्लेक्शन कितना मिला, थीटा मिला, और जिसकी वजह से हमें, सॉरी, हमने जब वी पोटेंशियल अप्लाई किया, वी पोटेंशियल अप्लाई जब हमने किया तो हमें वहाँ पर चार्ज क्यू मिला, और जिसकी वजह से जो डिफ्लेक्शन इन गैल्वेनोमीटर वो हमें थीटा मिला बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर में, ठीक। अब हम लोग इसको और ये, ये अब आप कहोगे इसमें हमने क्या कैलकुलेट कर लिया, तो इसमें हम लोगों ने बहुत चीज़ें कैलकुलेट कर ली, बहुत आसानी हमें मिल गई। अब हमें थीटा नॉट और थीटा तो हम लोग पता कर सकते हैं ना, यहाँ पे प्रॉब्लम क्या थी इस इक्वेशन में, हमें मेथड क्यों अप्लाई करना, क्योंकि क्यू नॉट बाई क्यू हम लोग नहीं निकाल पाए, इसी वजह से थीटा नॉट बाई थीटा हमें अब इसके बराबर हो गया, तो यहाँ पर हम लोग थीटा नॉट बाई थीटा रख सकते हैं। तो हमारी आर की इक्वेशन क्या बन जाएगी अब, T by C log theta naught by theta.
ठीक। और थीटा नॉट, अब आप कहोगे थीटा नॉट और थीटा कैसे पता करेंगे? अरे भाई वो तो बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर, ये पूरा अरेंजमेंट जब सर्किट हम लोग बनाएंगे तो उसमें जो बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन ही तो थीटा नॉट और थीटा थे, तो वो तो आपकी आंखों के सामने हो दिखाई पड़ेगा कितना डिफ्लेक्शन हुआ है, ठीक। तो इस मेथड की वजह से हम लोग ये कैलकुलेट कर सकते हैं, ये हमारा रेजिस्टेंस आ गया। और मैं आपको कुछ बात बताना चाहता हूँ कि leakage method जो होता है, ये जो मेथड होता है सिर्फ हाई रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए होता है, क्योंकि अगर रेजिस्टेंस हमारा लो होगा तो टाइम कांस्टेंट ज़्यादा होगा, सॉरी अगर हमारा रेजिस्टेंस की वैल्यू भी लो होगी तो टाइम कांस्टेंट की वैल्यू भी लो होगी, जिस वजह से, जिस वजह से कि किसी भी टाइम टी के लिए, सुनिएगा ध्यान से, कि क्या हमने बोला कि अगर आप लोग, मैंने क्या बताया कि leakage method जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ हाई रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए होता है, क्योंकि अगर वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस हमारी ये आर की वैल्यू लो होगी तो उस वजह से क्या होगा, उस वजह से क्या होगा, टाइम कांस्टेंट की वैल्यू भी लो होगी, ठीक, टाइम कांस्टेंट की वैल्यू लो होगी तो इसका मतलब ये है कि किसी भी टाइम टी के लिए, ठीक है, किसी भी टाइम टी के लिए हम वो, किसी भी टाइम टी के लिए जब हम के वन को क्लोज़ कर देंगे, जैसे तो अगर देखिए आर की वैल्यू कम हुई, ठीक, और देखो आर की वैल्यू लो हुई, टाउ, टाउ मतलब टाइम कांस्टेंट, ठीक, टाइम की वैल्यू भी लो हो गई, तो किसी भी टाइम टी के लिए फॉर एनी टाइम टी जैसे ही हम की के वन को बंद कर देंगे तो जो चार्ज होगा कैपेसिटर पे वो तो भाई फटाक से लीक हो जाएगा ना, पूरा का पूरा चार्ज। और हम लोग इस स्टेप में क्या करते थे, जिसमें हम लोग थीटा वाली ये वाली इक्वेशन पाते थे, जिसमें थीटा डिफ्लेक्शन पाते थे, हम लोग इस की के को चार्ज करने के बाद इस की वन को बंद करते थे और चार्ज को लीक कराते थे, ठीक है, और रेजिस्टेंस के हाई होने की वजह से चार्ज धीरे धीरे लीक करता था, और फिर उसके बाद फटाक से यहाँ पे करके थीटा फाइंड कर लेते थे, remaining charge on the condenser find कर लेते थे। बट अगर रेजिस्टेंस भी लो हुआ तो टाइम कांस्टेंट लो होगा, टाइम कांस्टेंट लो होने का मतलब के वन को हमने बंद कर दिया तो चार्ज होगा हमारा कंडेंसर वो, वो फटाक से लीक हो जाएगा, तो हमें थीटा मिलेगा ही नहीं। प्रैक्टिकल चीज़ है, उसको मैं बता भी सकता हूँ आपको प्रैक्टिकली करके। जैसे अगर मान लो रेजिस्टेंस की वैल्यू हमने वन मिली ओम रख, रख लिया और कैपेसिटेंस है वन माइक्रोफैराड, यानी कि टेन की power minus six farad. Time constant क्या होता है, सी आर, टेन की power minus six into resistance कितना हो जाएगा, टेन की पावर थ्री मिली ओम, टेन की पावर थ्री ओम, तो यहाँ पर हमें मिलेगा टेन की पावर माइनस थ्री। देखिए टाइम कांस्टेंट कितना कम है, ठीक है, टाइम कांस्टेंट कितना कम है। टाइम कांस्टेंट की वैल्यू कम होने का मतलब है कि बहुत ही जल्दी से हमारा चार्ज लीक हो जाएगा इस रेजिस्टेंस के थ्रू, और हम लोग ये जो थीटा मिला था हमें वो नहीं फाइंड कर पाएंगे।
ठीक है, बहुत एक छोटी सी बात है, इस मेथड के देखा गया कि कुछ चार्ज कहीं ना कहीं लीक हो रहा था। जब हम लोगों ने इस पहले वाले स्टेप में क्या किया था कि यहाँ से इसको कनेक्ट किया था, फिर यहाँ पे कनेक्ट किया था, तो एक्चुअल में ये पूरा मैक्सिमम डिफ्लेक्शन नहीं दिखा रहा था। यानी कि ये बात देखी गई कि अब, अब यहाँ पर आप दो क्वेश्चन उठ, एक क्वेश्चन ये उठ सकता है कि हो सकता है यहाँ से लीक, रेजिस्टेंस से लीक हो रहा हो चार्ज, बट ऐसा नहीं था क्योंकि यहाँ की बंद थी। तो क्वेश्चन उठा कि कहाँ से चार्ज लीक हो रहा है, तो इसका आंसर ये था कि ये जो हमारा जो कंडेंसर होता है इसमें जो वो मिला होता है, इसमें जो वो होता है डाइलेक्ट्रिक जो इसमें होता है उसके पास भी कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होता है, वो प्योर डाइलेक्ट्रिक नहीं होता है। ठीक है, तो इसके लिए क्या किया गया, अभी डाइलेक्ट्रिक का रेजिस्टेंस कैसे मेज़र किया जाए, तो क्या किया गया कि इस के को ए पॉइंट से पूरा कनेक्ट कर लिया गया। ठीक है, और कुछ टाइम टी, और फिर उसके बाद की को ए पॉइंट से हटा के थोड़ी देर रोका गया। ठीक है, और फिर थोड़ी देर रोकने के बाद फिर बी पॉइंट से फटाक से कनेक्ट कर दिया गया, तब देखा गया कितना डिफ्लेक्शन आया। तो मान लो वो डिफ्लेक्शन हमारा थीटा वन है, तो उस समय क्या इक्वेशन, अब, अब डायलेक्ट्रिक के लिए हम यहाँ पर आर डी चलो कैलकुलेट कर रहे हैं, टी अपॉन क्या बनेगी रेजिस्टेंस की equation two point three zero three log base ten theta naught upon theta one. अब आप ये मत कंफ्यूज होना कि two point three zero three क्या इस कहाँ से आ गया, ये इस वजह से आया क्योंकि हमारी अभी जो लॉग था वो ई की पावर में था, लॉग ई था, लॉग बेस ई था। तो आप लोग जानते हैं कि two point three zero three से मल्टीप्लाई करने पर टेन में बदल जाता है। तो ये वाला रेजिस्टेंस और ये वाला रेजिस्टेंस पैरेलल में, तो अब पूरा नेट रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा, R D into R upon R D plus R equal to T upon C two point three zero three log base ten theta naught upon theta. ठीक, तो ये हमारी इक्वेशन आई। अब हमें इस पूरे मेथड से पूरे सर्किट का नेट रेजिस्टेंस पता चल गया। ठीक, कुछ भी अब इसमें नहीं छूटा। आई होप वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो हमेशा की तरह चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.